Quadratic Equation के Last Exercise पर पहुंच गया है, अब तक जो हमने Exercise 2.5 तर देखा, ये सारे के सारे Exercise में हमें जितने Concepts सीखने थे हैं, Quadratic Equation से Related, मतलब किन-किन तरीकों से आप Quadratic Equation को Solve कर सकते हो, चाहे हो Factorization Method हो, Complete Square Method हो, ठीक है, आप जो भी Method से इसको Solve करना चाहते हैं, आपने उसको Solve कर ना सीखा, उसके अलावा आपने ये सीखा कि Quadratic Equation के जो Answers होते हैं, वो आप Sum of the Roots और Product of the Roots से निकाल सकते हो, अब हम आ गये हैं, इस Exercise के Last Part पर जो किसका Word Problem है, यहाँ पर Word Problem में, आपको कोई Specific तरीका नहीं पूचा है, कि आपको इसी तरीके से Exercise को Solve करना है, आपका काम यहाँ पर है क्या, आपका काम बेसिकली यह है, आपको एक सेंटेंस दिया जाएगा, बेसिकली, इंग्लिस में सेंटेंस होगा, इसको आपको एक Mathematical Equation में convert करना है, ठीक है, और अकसर बच्चे इसको लेकर काफी दातों उनमें Phobia रहता है, कि जब Word Problem आता है, तो उनको करना है, अच्छे सेंटेंस को पढ़ना है, और पढने के बाद एक्यूसन की बनाना है, और दूसरा पार्ट वही है, जो सब का होता है, कि सौल्फ करना है, तो अगर आपने एकसराईज 2.5 तक अच्छे से करा है, तो आपको Quartatic Equation तो वोफफुली अच्छे से से सौल्फ क करने आ गया होगा तो इसमें तो मेरे खायर कोई प्रॉब्लम होगी नहीं अब आपका पहला स्टेप जो है जो बच्चों वहां पर स्किप कर जाते हैं वो जो पहला स्टेप हो क्या इसमें बहुत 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 है जो आपको पता होना अच्वी अगर मैं आपको याद दिलाने चाहूं प्रॉब्लम शुरू करने से पहले जैसे के आप बोलन कुछ बच्चों को पता भी होगा जैसे के सम काफी सिंपल है एड करना इसके बाद डिफरेंस आता है इसके प्रॉडक्त आता है वह आपको मतलब क्या होता है डबल होता है जिख आपको पता होना चीजए डबल होता है तो काफी basic चीज़े हैं, तो इससे कुछ अलग नहीं हो, ठीक है, तो और आप एक से दो बार अगर इस exercise को प्राक्टिस कर लेने हैं, तो आपको इंशालों बहुत अच्छे से exercise समझने आ जाईगे, तो शुरू कर दे हम लोग अभी, ठीक है, और आपने हैसा भी नहीं कि इसस पहले भी लाइफ में कई रवर्ड प्रोलम किये, नहीं साइं आपने लिजरी क्वेशन किया जाएं, आपर आपने कहीं सारे इंटर्स्टिंग वर्ड प्रोलम किये, चाहे वो रोग का हो, चाहे उसके अलावा अनुलप वाला कुशन है, यो काफी थाथा आपने वर्ड प् 2.6 पहला कुश्चन, बेसिकली इसके लिए जब आप कुश्चन देखे तो अपने आस्ट एग्जूप को ज़लू रखे, फर्स्ट कुश्चन आपका है क्या देखो, प्रड़क्त ऑफ प्रगती जेज तू यर्स अगो एं त्री यर्स लेटर इस एटिफोर, फाइन हर प् आपको यहां पर पहला ही सब्द आपको क्या मिल रहे है, फ्रड़क्त मिल रहे है, पहले ही वाले मांको प्रड़क्त मिल रहे है, प्रड़क्त का मतलब ही क्या है, मल्टिप्लिकेशन है, ठीक है न, यह मैं मालूम है, अच्छा, इसके अलावा क्या है वापन, इसके अलाव यह पहले वाली एज हो भी, जो आप लेना चाहते हैं, ठीक है? And three year hence, उसके बाद, तीन साल के बाद, three year hence, बोलते हैं? यहां पर, उसके बाद में, after, इसको before लिलो, अगर जिनको हिंदी की समय लाते हो, before है, यह after है, अब आप कोई चीज को before और after कम लेते हो? जब उसका present decide होता है, तभी तो उसका before after लेते हो ना, आप बोलें कि मैं पाच्वी कक्षा से पहले और पाच्वी कक्षा के बाद, कुछ मेरे में improvement आए, तो आपका present उस ताइम पर को एक point था ना, हो क्या था? Standard fifth था, पराबर, तो प्रगती का भी दो साल पहले और तीन साल बाद, यह किस में दो साल पहले है और किस में तीन साल बाद है, यह उसकी present age में है, पराबर, क्या हमको प्रगती की present age पता है? देखो question में क्या बोला है? Question में बोला ही यह है कि उसकी present age निकालो, तो जो हमको निकालना है हम उसको क्या आजियूम करेंगे? X assume करेंगे, Y assume करेंगे, जो भी, तो हम क्या आजियूम करेंगे? अब इसके बाद, present age प्रगती की क्या हो गए? X हो गए दो साल पहले उसकी age क्या होगी? Suppose करो, suppose करो एक बच्चा जिसका नाम Annas है, Annas की आज age 10 साल है, बताओ दो साल पहले कितनी age होगी? 8 साल होगी, 2 साल बाद कितनी age होगी? 12 साल होगी, क्यों? आपने यहाँ पर 10 में से 2 साल होगी, तो हमारे लिए प्रगती की case में क्या था? उसको पूछा था 2 साल पहले, तो 2 साल पहले X-2 होगी, और 3 साल बाद में जा होगी, X-3 होगी, और इन दोनों का क्या लेना था? प्रड़क्त लेना यहीज है इतनी बाद समझ के, अगर अगर यहां तक समझ ने आया, तो यहां नहीं क्या करना है? Mathematically solve करना है इसको, हमने part 1 का कर लिया, हमने equation तो बना ली, अब 2 bracket को कैसे solve करते हैं? पहले bracket का पहला दूसरा bracket पूरा, फिर पहले bracket का दूसरा ताम धिये दूसरा bracket पूरा, इस इकवस्तो इतना होगा? 84 होगा यहां तक समझ ने आई, X X क्या होगा? X-2 होगा, 3 X क्या होगा? 3 X होगा यहां तक समझे, 2 into x क्या होगा, minus 2x होगा, 2, 3 सा क्या होगा, 6 होगा, is equals to कितना होगा, 84, hopefully यहां तक समझना होगा, फिर से बताता हूँ, पहले bracket का पहला term, दूसरा bracket पूरा, पहले bracket का दूसरा term लेना है, फिर यह दूसरा bracket पूरा, ठीक है, फिर x into x, x square, 3 into x, 3x, minus 2 into x, minus 2x, minus 2 into 3 कितना होगा, minus 6 होगा, आगे इसको solve करेंगे तो क्या होगा, बताओ, यह होगा, x square होगा, 3x में से 2x चला जा जा तो क्या बच्छेगा, x बच जाएगा, यह minus 6 होगा, is equals to कितना 84 है, यह होगा, x square, plus x, यह minus 6 गहीं, plus 84 यहाँ गे, minus 84 गेलाएगा, यह equals 0, यहाँ तर तो समझाओगा, अब इसके बात क्या, यह x² होगा, यह x होगा, minus 84 और minus 6 कितना हो जागा, minus 90, यह equals 0, अब में को यह बताओ, इस notion में आने के बात, यहाँ तक आने के लागा, अब में को बताओ अब आगी क्या कर में अगर आप ने की pilot इपकर 5 तो को आप अपको अपना सॉल्b Hi मैं चाहे को आप इसको आप स्कॉरय स मैं ने का को सब्सकर्पर साफ्टनुको O सब्सक्राइजिक्षिक क्या होगा दो मैं अ़ंहे पार अभी परण करताले नियुक्नों तोफ़ोली समझेने दोवारा होगा मैं सेक्वेशन हो यहां पर फिर से लिख दिना हूँ x2 x2 plus x-90 is equal to zero है अब इसको यहां बना लो 90 को इससे multiply करो minus 90 into 1 कितना होगा minus 90 होगा अब 90 कौन-कौन से टेबल में आता है मैं इतना detail में नहीं जाओंगा factorization के हमें add करके क्या लाना है middle time लाना है तो 9 10 जा 90 होगा और plus 1 चाहिए तो यह plus 9 plus 10 और यह minus 9 होगा क्योंकि 9 10 में से 9 जाएगा तो कितना बचेगा 1 बचेगा तो अब यहां पर क्या होगा बताँ यह होगा x2 plus 10x होगा यहां क्या होगा यह minus 90 होगा इसी पोशित होगा समझा इतना यहां से common क्या होगा पटा x common आएगा तो क्या बचेगा x plus 10 में बचेगा यहां से common क्या होगा minus 9 common आएगा x आएगा यहां से अगर आपने minus 3 का comment तो recall करो यह वाली sign बदलेगी, तो यह वाली sign क्या होगी, प्लस होगी, 9 कीटे बने 90 का बता 9, 10, यार है न, दूनों bracket क्या होना चीए, यह सेम होना चीए, तो आपर दूनों bracket आपके क्या है, सेम है, ठीक है, आगे, यह हो जाएगा, x plus 10, यह हो जाएगा, x minus 9, 0 हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, x plus 10 is equal to 0, और x minus 9 is equal to 0, तो x is equal to minus 10 आ रहा है, और x is equal to 9 आ रहा है, अब में को यह बताओ, किसी की age negative हो सकती है, क्या, नहीं हो सकती है, तो यह वाला value acceptable नहीं है, तो प्रगति की present age क्या है, 9 है, तो उसके बाद last month क्या ल यह लिख सकते है, therefore the present is, present age of प्रगति is 9 years, तो इखने साल के हो प्रगति, 9 साल, खिक है, समझने आया होगा यह question आपको, तो यह पहला question दा आपको है, जो काफे simple question दा, अब हम जाएगे question number 2 पर, question number 2 क्या कहता है, question number 2 यह कहता है, sum of the squares of 2 consecutive, consecutive पर underline करो, हिंदी में लिखो हो आपको, एक के बाद है, consecutive का मतलब होता है, अगर कोई चीज एक के बाद देखा है, अगर आपने match में सुना होगा, match ही commentary में सुना होगा, तो यह का जाता है कि धोनी hits consecutive success, इसका मतलब होता है, क्या है, एक के बाद देख, फॉरण एक के बाद देख, उसे कहता है, consecutive, sum of squares of 2 consecutive, natural even number, और एक चीज यहां पर underline करो, natural even number पर underline करो, is 244, find the numbers, ठीक है, आपको बोला क्या गया है, वो सुना, मैं एक एक चीजे करके default करता हूँ, यहां पर जो words है, उसको पहले याल रखो, यह यहां दिया है, consecutive दिया हो रहा है, consecutive का मतलब क्या होता है, one after another, यह एक के बाद, एक के बाद, एक के बाद, एक के बाद, एक होता है, तो उसे हम क्या कहते है, consecutive कहते हैं, आप यहां पर बेटा, even national number तो है, national number कौन से numbers होता है, जो one से start होते है, even numbers अगर आप दुनिया के कोई तो अगर मैंने एक नंबर का इवन नंबर क्या है एक से बात बाला क्या होगा उसके प्लस टू होगा यानि के हमको यह समझने आया है अगर हम कभी भी कोई एवन कंजिक्येटिव नंबर को लेंगे तो अगर हमने एक को जो भी माना एक्स माना तो next आला कि क्या होगा एक्स क्रस्टू हुआ क्योंकि हम कोई भी दो let the event consecutive natural number be x and x plus 2 तो अब यह मत पूछना कि सर एक्स प्लस 2 कहां से आभी मैंने पता है तुम तो यह x हो गया और उज़रा क्या हो गया भी मैंने मैंने पता ही और आधा मिन तक बाट समझें क्या पता है समधा इन धोनों का सम करना था कैसे है स्क्वेर करें यहां दखावे अब इसको आगे चंटिफाइए करना है अ आगे ओपन कईसे गईया यह तो स्क्वेर ओगा, यह किस से ओपन होगा इसको आपन होगा 2x into 2 gugua 4x plus 2 togest square to 4 x equal to 2 4 4 यहां तक समचें x square plus y square कितना हो जाएगा 2x square हो जाएगा यहां पर कितना है । e kick sec यह है यह plus 4 है यह 244 नहीं sujet जाएगा report button minus 244 जाएगा strength to कि यहां क्या जाएगा 0 अब इसके बाद क्या हो जाएगा waktu之 फेरो जाएगा यह 4X हो जाएगा प्लस माइनस क्या होगा बेटा माइनस 244 में से 4 गया तो कितना मज़ेगा 240 और बड़े नंबर की साइन यहां पर जाएगी तो माइनस 240 जी को स्टो क्या हो जाएगा जी अब आप कहेंगे सर यह equation आ गया 241 इवन तो हमारे calculation को आसान करने के लिए हम हर नंबर किससे में रिवाइड करेंगे तो अगर हम हर नंबर को 2 से रिवाइड गारी है, तो वो कैसे लिखेगा हमें, 2x square upon 2 plus 4x upon 2 minus 240 upon 2 is equal to 0 upon 2, ये 2 और 2 cancel, 2 1s आ, 2 2s आ, 2 1s आ, 2 2s आ, 2 2s आ, 2 0s, ये क्या है का बताओ, x square plus 2x minus 120, 0 upon 2 तिखता हो जाएगा, 0, चीज़े, यहां तरा होगे, अब यह आसान होगे काफी है, अब तेले solve करना, पक्या करेंगे, factor 3 बनाते है, इस side बर लिखते है, इस को होगे, factor 3 बनाएगे हम अब, यहां क्या होगा, x square, पिकसे लिखे लिएते है, plus 2x minus 120, अगर आपको समझ रहे हैं, यहां से तो आप probably कुछ solve कर सकते हैं, वीडियो pause करो अगर आपने solve कर लिया है, तो इसको देखो आगे कैसे solve होगा है, यह minus 120 into 1, minus 120 होगा, middle down 2 चाहिए, काफी simple है, क्या होगा, 10, यह होगा है, यह 12 देंजा, 120, बराब, 12 देंजा, 120 होगा, और plus 2 चाहिए, तो इसे plus की sign देंगे, और इसे किस की sign देंगे, minus की sign देंगे, तो यह आगे क्या होगा, बताओ, यह हो जाएगा, x square, यहा होगा, plus 12x, minus 10x, minus 120, is equals to 0, ठीक है, यहां तक समझ रहे हैं, आगे, देख लो, यह दोनों को add करोगा, तो metal term मिलेगा, इन दोनों को multiply करोगा, तो यह term मिलेगा, अब common निकालना है, इसमें दे common क्या हैगा, पिटा, x, तो आगे, 12, जा आएगा, z equals to 0, ओप सो यह तो समझने आता होगा, अब यहां क्या होगा, बताओ, x plus 12, एक bracket होगा, और 1x minus 10 का bracket होगा, is equals to क्या होगा, 0, x plus 12 is equals to 0 होगा, और x minus 10 is equals to 0 होगा, x is equals to क्या होगा, minus 12, या x is equals to 10, अब आप बोलिगे सर यह दोनों आज़र सहीए आप के, नहीं, नहीं, रुको, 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 यह दोनों आज़र सहीए हो सकते, क्यों, आपके question में आपको natural number का आगे हैं, और जब आप natural number की बात करते हैं, तो उसमें negative number तो नहीं आता, तो हमारा यह answer तो acceptable नहीं है, तो हमारा एक answer में यहां पर लिग देता होगा, एक answer तो हमारा x is equal to 10 था, और दूसरा answer x plus 2 था, वो क्या होगा, 10 plus 2 होगा, और 10 plus 2 तिकना होगा, total होगा, वो दो consecutive even natural number कौन से होगे, 10 and total हो जाएंगे, समझ गया गया, तो अगर लास्ट में का conclusion दिखना है, therefore, the numbers, या even consecutive natural numbers, even consecutive नंबर्स, आर, 10 and well, ठीक है, या आपको conclusion exam में भी लिखना है, exam में भी बताना होता है सारा conclusion आपको, hopefully आपको यह समझना होगा, यह problem, इस problem की important होगे, students, question number 3 देखते है, क्या है, question number 3 देखते है, उसको पेड़े, read गरो, क्या लिखा है, इन जी ओरेंगे, अगर कॉलम में 10 है, तो रो में 15 होंगे, ठीक है, ऐसे, कॉलम में 15 है, तो रो में 20 होंगे, ऐसे, find the number of trees in each row in each column with the help of a flow chart, आपको क्या करना है, हर रो में कितने ट्री है, और हर कॉलम में कितने ट्री है, आपको flow chart की मदद से find out करना है, question नमजा क्या है, एक आपका बगीचा है, orange का एक बगीचा है, ठीक है, ऐसे माल दो, एक orange का बगीचा है, उसके अंदर आपके पास, कुछ रोज हैं, ठीक है, यह इसे रो कहते है, आर वन, आर टू, आर ट्री, तीम दागी नहीं हो नहीं, पता मुझे कितने हैं, और कॉलम में आपके, c1, c2, c3, c4, ऐसी कुछ, ठीक है, चेस बोड की तरह दिखा इदेर, अब वो लाए कि कॉलम में x ट्री है, flow chart में क्या है, x दि में कितने होंगे, x प्लस पाई होंगे, वरावर, तीक है, अच्छा, आपको फिर पूछा कि गुदू अि, तो टोल फ्री कैसे निकालना है, तो आगर टोल फार टी निकालना है, तो जब ऐसा, अरिंजमेंट आपके पास, होता है, जिसमें आपके पास rows, है, और faculty में आब क 16 10 20 आप इस पूरे अपोर से देखो गए तो तुमको 20 को दिखाई देगा है ऐसे काउन क्रोगे तो यह यहाँ पैसे देख लिख लो तुम एड़े सिदी चाहिएगा? 20 दिखाई देगा एक उसलिटा पर यहां पर अगर शुपस्पार यहां से कॉलम्स काउंट करना शुरू करता हूं सबस्क्रूर यह वन था सुरी तू ले लो यह थी ले लो यह फोर ले लो और यह कितना ले लो यहां पर कितने रो थे चार थे हैं इस प्लस फाइख है तो टोटल मेरे पास प्रिक इतने होंगे तो रोज इंटू कॉलम कर दो जितने भी rows है और into क्या कर दो column कर दो यहाँ पर दो तुमको मिल जाएंगे अजब एक row में तुम्हार पास कितने trees है? x trees है total trees पूछा है न उसे और एक column में कितने हैं तुम्हार पास x plus 5 है बराबाब तो आप क्या करो total tree निकालने के लिए rows of trees into columns of trees कर दो तो आपको total number of trees मिल जाएंगे तो अब देखो इसको करेंगे कैसे x तो हमारे पास अल्रेटी है तो x देखो हमारे पास क्या है x तो आपको दिया था कि एक column में जो tree है वो दिया था suppose करो यह column था मैं फिर से बता दो इस column में 1, 2, 3 तो इसे जाये जाये तद n में आपके दो कितने trees है x três है कितने trees आपके पास एकश तीर है किसमें column कॉलम में कले 예요 x Who rows में जब आप आएंगे यहां पर आप रूज में आएंगे मैं फिर से बता रहा हूँ कि यहां पर कितने हो जाएंगे x plus 5 acontecendo तो एक row और एक column में आपको trees ले दियेगे अब आपको total tree पता लगाँ तो row आले देख लो और यहां से कौन से देख लो तो row और column को multiply कर लो तो चिल्टा मिल जाएगा total number of trees मिल जाएगे आपको तो तो हम total number of trees निकाल देख लेगे यहना यह ऐसे arrangement को समझो अगर चिनको अभी भी नी समझने आपको बता दू इसका arrangement ऐसे समझो आपको यह chessboard को ले लो और उस chessboard को लेगे number of boxes वहां पर count करो आप जब वहां पर number of boxes count करेंगे और आप rows और column को multiply करेंगे तो रो और column को multiply करके जो answer आएगा तो वह answer वही होगा जितने वहां पर क्या होंगे boxes होगे ठीक है तो question number 3 जो है तो total number of trees क्या होगा आपाना rows into columns करना था total number of trees हमें निकालना था total number of trees निकालने के लिए पहले हम देखेंगे rows में कितने थे columns में हमें दिये थे columns में जो trees हमारे हो कितने दे एक्स trees थे बराबर तो हमारे पार रोज में कितने trees होगी rows में हमारे पार trees होगी कितने x plus 5 बराबर तो total trees कितने रिजाएंगे total trees निकालने के तो क्या होगा x into x plus 5 और हमें यह दिया होगा है कि अब quantity equation भी find out करना है तो अभी हमारे आपस total कितने trees है total tree जो है numerical value में दिया होगा 158 यह दोनों क्या total tree है न यह दोनों equal होगे therefore मैं ऐसे लिख सकता हूं x into x plus 5 is equals to 150 कि यह भी total tree हो और यह भी क्या है total tree है तो अब यह x into x क्या होगा x square 5 into x क्या होगा 5x is equals to 150 होगा यह fair enough आगे क्या होगा यह x square होगा यह 5x होगा plus 150 यह आगर यह होगा minus 150 होगा 0 आपको 150 को क्या करना है factorize करना है 5 लाना है तो आप 150 को factorize के लिए 5 लाना चाहते तो 15 10 जा ले लो 15 में से 10 minus होगा 5 आएगा आपको plus 3 यह plus देदो और इसको क्या देदो minus तो क्या लिखें कि बताओ x square plus 15 x minus 10 x minus 150 is equal to 0 इसके बाद तो आपको पता है यहां से common आता है x क्या बचेगा x plus 15 यहां से minus 10 common आएगा तो यह x होगा क्योंके minus common लिए तो यह क्या हो जाएगा plus 10 के मिले 150 के कब आएगा 15 जा जाएगा तो उनों प्रैकेट से इंडियो होने से आपके वहां लिखते हो यहां होने के बाद अब हम आएगे इस पर यहां पर क्या होगा बताओ x plus 15 होगा और यह क्या होगा x minus 10 होगा is equal to क्या होगा 0 हो जाएगा x plus 15 is equal to 0 आएगा x minus 10 is equal to 0 होगा x का वाली यहां पर minus 15 आ रहा है x का वाली क्या होगा 10 आ रहा है obviously minus 15 होगा नहीं x number of trees था x 10 आया 10 किसमे था column में था तो आपको column के जो tree आपको और rows में कितने थे x plus 5 थे column में x थे row में x plus 5 थे तो आप लिखेंगे x plus 5 भी निकाल रहें आपको 10 plus 5 कितना होगा conclusion क्या आएगा बताओ therefore number of trees number of trees in rows is 10 and in sorry number of trees in column आएगा यह column है is 10 and in rows is 15 खेंगे आप आपको बस basic concept इसका पता होना चाहिए तो हर problem में यह है कुछ ना कुछ एक खास बात है आपके पस जैसे कि पिछले वाले प्रॉब्लम में जो आपका प्रॉब्लम तो उसमें आपको consecutive even natural number पता होना चाहिए कि कैसे दिखते हैं इसके अंदर आपको पता होना चाहिए कि आप row और column को जाद अगोनी के बाद यह वाले question को आप आपने school के assembly में भी इस्तेमाल कर सकते हो आपके school के assembly जब होती है तो आप उसकी rows देखो और column देखो row और column को multiply करने है तो आपके जो answer आएगा उससे समझ जाना आपके assembly में बच्चे कितने है okay question number 4 पर जाएंगे हम question number 4 देखो किया है question number 4 यह कह रहा है Vivek is older than Kishore by 5 years चीक है Vivek जो है Kishore से बढ़ा है by 5 years चीक है the sum of the reciprocal of their ages is 1 upon 6 find that present ages अब यहाँ पर एक word आ रहा है reciprocal यह reciprocal का मतलब क्या होता है reciprocal का मतलब होता है reverse older अगर मैंने किसी चीज को मैंने किसी चीज को आपको यह कहा वह x है तो उसका reverse क्या होगा 1 upon 2 मैंने कहा 2 उसका reverse क्या होगा 1 upon 2 तो यह क्या होगा mathematics की बाइसा में जैसी reciprocal older माने तो पता होता है बड़ा होता है ठीक है ना तो question देखो क्या आप question यह कि relate जो है वो किशोर से बढ़ा है 5 साथ अगर मैं यह मान लूँ question number 4 है अगर मैं मान लू let the age of Kishore be x let the age of Kishore be x मैं यह मान लेता हूँ कि Kishore की age क्या है x है ठीक है यह लिग सकता हूँ मैं therefore the age of Vivek age vivek की age कितनी होगी x plus 5 होगी कि Kishore की जितनी भी age है बिवेक उस्ससे कितना बड़ा है, बिवेक उससे कितना है पांत साल गए इन फेकली अजा है, झाल समझ घे ना, समझ गे ना, अगर मैं कहें आपके टनी एज है और आपको भाई आपसे पांत साल बड़ाई या Аपको भाई कितनी एज का होगा? 15 का होगा समझते हैं फिर उनकी condition क्या होगा इनकी ही लेकल क्वार्ण क्वा wz. तो iPhone x के लेकल था वान ऐगर डिया आफ ठोग डिये गफा दिया मान कीफिके अससी एजлетुना आपको पूण 6 होगा समझ खेए निग्या कि hij क्रेंट ś इतना problem को लेगे आपको क्या समझा इतना problem को लेगे आपको यह समझा है कि शोर की age x थी विवेक उसे 5 सल बढ़ा था तो x plus 5 हुआ दोनों की age का अगर reciprocal किया जाए तो हमें क्या मिलेगा 1 upon 6 मिलेगा इतना समझ गे आप इसको solve करते हैं कैसे solve करेंगे usually अगर ऐसा कोई equation आता है तो हम कैसे solve करते हैं ? Cross multiply करते हैं ? बस वही करते हैं x plus 5 into 1 करेंगे तो क्या होगा ? x plus 5 होगा ? किसी भी number को हो जब 1 से multiply करते हैं तो क्या होता है ? same number आता है x फ़न जा क्या होगा ? आपकर x होगा ? और यह जोना आपसे multiply होते हैं क्या होगा ? इसी इकोष्य क्या होगा है आपर वन अपॉन शिक्स होगा सिब्बल बात सम्ढ़ गया था आगी क्या होगा अगर इसको ध्यान से देखोंगे तो यह ग्याएगा X प्लस 5 प्लस X जै का यहां क्या होगा X इंटू X क्या होगा और 5 into x क्या होगा 5x जी को सुख्या हो, 1 upon 6 होगा बात समझ जाई, सिंबल है यहां तक अब यह x और x मिलाकर कितना हो जाएगा, 2x यह कितना हो जाएगा, 5 यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा x square plus 5x यहां पर क्या होगा, 1 upon 6 हो जाएगा ठीक है, यहां तक समझ ले, अब इसको यहां बेज़ दो यह होगा, 20 में equals 2 है, अब यह 6 यहां चलाएगा, तो 6 into क्या हो जाएगा 2x plus 5, और यह bracket 1 से multiply होगा जब भी भी कोई number 1 से multiply होता तो कैसे रहता है, वैसे ही रहता है यह क्या हो जाएगा, x square plus 5x जाएगा आगे क्या होगा, 6 true जा, 2lx होगा, 6 five जा क्या होगा, 3t होगा, यहां क्या होगा, x square plus 5x होगा यहां दक समझेगा, अब आगे बढ़ते हैं, देखाएगा इसम्लिफिकेशन होट जाएगा बढ़ा है, और कोश नहीं है अब हम यह वाले इस side को पहले लिखते हैं, क्या था, x square plus 5x, यह plus 12x को यहां लेकर आते हैं, और plus 30 को भी यहां लाते हैं, तो दोनों माइनस दो जाएगें, माइनस 12x, माइनस 30, इसी इकोस्टो क्या होगा, 0 हो जाएगा, ठीक है, यहां दक आप समझ गें, यहां दक समझन से 12x को माइनस कर दो, कितना बच जाएगा, माइनस 7x बच जाएगा, आपके पास, चीक है, और यहां पर क्या बच था, 30, इसी कोस्टो क्या बच जाएगा, 0, फिर वही उसी stage माइनस 30 है, क्या चाहिए, आपको 7 चाहिए, कितने जाओगा, 10 3s होगा, 10 3s हो 30 होगा, माइनस 7 चाहिए, तो इसे माइनस और इसे प्लस की साइन देने पूटे है, बराबर, usually, maximum case में हम यही करते हैं, जो के middle term की साइन होती है, हम वो साइन इसको कैसे देते हैं, हम वो साइन इसको वैसे देते हैं, हम देखते हैं यहां पर कि जो बड़ा नंबर को होता है, जो बड़ा जो क्या होगा, 0, यहां दखाने के बाद, x common निकाल लेंगे, तो यह क्या होगा, x-10 होगा, यहां से plus 3 आजाएगा, यह x होगा, 3 के development, 30 का बाद आती 10 गा, 0 आजाएगा, यह होजाएगा, x-10, यह होजाएगा, x-10, x plus 3, z प्लस क्या होगा, 0, चिके, अब आगे हम इसको अगर, तो यह कुछ ऐसा दिखेगा आपको, x-10 के लिए क्या लिखेंगे, x-10 दा, sorry, x-10 is equal to 0 लिखेंगे, यह लिखेंगे, x-3 is equal to 0, minus 10 यहां क्या होजाएगा, plus 10 तो x is equal to 0 क्या आजाएगा, 10, और plus 3 यहां क्या होजाएगा, minus 3, बराबर, तो age रेंगे टिक नह नहें डिखेंगे, x-10 तो लिखेंगे, तो x-10 को तो, x-10 आगया, x-10 दो ती, आपकी जो age हो, किस चिती, kishor की age होगि ठीखेंगे, रेंफोर, विवेक चितनी होगि, रेंपने में लिखेंगे, उर फिखेंगे, आपको, kishor की ती, ती हुतनी होगि, x-5 ती यहां पर आपने एक शब्द देखा कौन सा अजय सी क्रोकल देखा अब हम देखते हैं फिफ्ट सम की तो कंडिशन है वो थोड़ी सी अलग है और थोड़ी से डिफरेंट है जहां को ध्यान देखें नहीं है इतनी नॉर्मल कंडिशन नहीं है उसकी आपको समा जाले है इतना सब्सक्राइब क्या पाँ टैशन को सब्सक्रा दो किया दो पूर्याक बशास जाथन varies ciri टीव मिलतने जीर थैयां हैSmith इसरे test में तुम्हें कितना मिला, उससे 10 जादा, यानि के 10 मिला हो, या ऐसे सा पोस्ट करो, तुम्हें पहले test में 10 मिला था, अगले test में 10 जादा मिला, यानि के 20 मिला था, ठीक है, यह, 5 times the score of times आ रहा है, आपर times का मतलब भी multiply होता है, 5 times the score of the second test is same as the square of the score of the first test, इसको मैं एक एकर की समझाने ही कोशिश करता हू, times का मतलब multiply है, वो या रखना, times का मतलब क्या है, multiply है, times मतलब multiplication, कीक है, याद रहेगा, अच्छा, अब यहाँ दे, तो हम लोग यह देखते है, lengthy marks, lengthy marks, scored by suyash, scored by suyash, in first test, in first test, bx, ठीक है, क्या है अच्छ में, पहले test में कितने लाए तो marks, x लाए तो है, therefore, marks in second test क्या होंगे बता, marks in second test क्या हो जाएंगे, second test में उसको ज्यादा मिलेते, जितने भी पहले test में उससे कितने मिलेते, 10 marks ज्यादा मिलेते, तो ही कितना है, x test है ना जाए गा, अमने इसको देखा था, बराबर अपी थोड़ी दर पहले, यह हो गया, अब condition क्या हो देखो, 5 times the score of second test, 5 times the score of second test, अचा मैं लिखता हो देखो, 5 times score of second test, इसको डिकोड करो बता हो, 5 तो ऐसे होगा, time मतलब क्या मल्टिका है, score of second test, second test का score क्या है, x plus 10, हा, इतना decode कर पा देखो, ठीक है, अचा, आपके देखो क्या लिखा था, 5 times the score of the second test, is same as the square of the score of the first test, is same as the square of the score of the first test, first test में score क्या था, उसका x था, और उसका क्या करता हो, square, और इस बोला है तो क्या हैगा, is equals to, तो क्या यह ऐसे दिखेगा, 5x plus 10 is equals to x squared, बराबर है, है ना, उसने क्या कहा, आपका second test में जो भी score था, उसका 5 गुना, वो किसके, किसके equal होगा, square के equal होगा, उन marks के, जो आपने first test में score क्या था, first test में आपने कितना score क्या था, x score क्या था, तो अब बता उपने quadratic equation बन जाएगा, तो आपका quadratic equation क्या बनेगा, आपका quadratic equation में बनेगा, यह, 5 times the score of second test, ठीक है, इस सेम इस the square of the, score of the first test, अब इसको solve करते है, 5 into x क्या होगा, 5x, 5 times at the power, 50, is equal to क्या होगा, x square, अब यह जाएगा, x square, plus 5 यहां क्या होगा, minus 5x, plus 50 यहां कर क्या होगा, minus 50, is equal to क्या होगा, 0, बराबर है, यहां देख समझ गए, अब 50 को factorize करना है, और क्या लाना है, 5 लाना है, काफी simple है, यह 50 है, यह क्या होगा, 10, 5, 50 होगा, minus 5, चेट, इसे minus देदो, इसे क्या देदो, प्लस देदो, यह क्या होगा, इसे क्या होगा, इसे क्या देदो, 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 इसे क्या होग तो पहले टेस्ट में स्कोर कितना दा 10 था अब बता दूसरे टेस्ट में स्कोर का एक्स प्लस 10 था यानि के क्या होगा सेकेंड एक स्कोर कितना ओगा एक इतना हैगा 20 का इन दूसरेकर एक स्थी उपष्टा में और स्टइया पांच प्रोम निए इसको अच्छे से करीएगा अगले जो पांच प्रोम है वीडियो के सेकेंड पार्ट में आपको इसको पताऊँगा जरूर्ट इसमें कोई भी डाउट होगा आप अपने कमेंट सेक्शन में बताईए अगर आपने कोई अलग मेथेट से किया है तो आप वो मेथेट भी हमें बता सकते हैं ठीक है ओके थांक्यू